नमस्कार दोस्तों, बिहार में 2020 में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं। ऐसे में हम आपको बिहार के एक एक विधानसभा सीट के इतिहास के बारे में बता रहे हैं और आज हम आपको बिहार के बलरामपुर विधानसभा सीट के बारे में बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि ये सीट जब से बनी है तब से यहाँ पर कुल कितनी बार चुनाव हुआ, कौन सी पार्टी कितनी बार चुनाव जीती, कौन सी पार्टी कितनी बार चुनाव हारी, हारने वाला प्रत्याशी कितना वोट पाया, जीतने वाला प्रत्याशी कितना वोट पाया और मौजूदा समय में बलरामपुर विधानसभा सीट पर किन प्रत्याशियों के बीच में मुकाबला है, ये भी हम आपको बताएंगे। क्योंकि अभी बिहार में 2020 में चुनाव नवंबर या दिसंबर में हो या हो सकता है कोरोना की वजह से चुनाव 2021 के शुरुआत यानी कि जनवरी फरवरी में हो, उससे पहले ही सभी पार्टियां अपने गठजोड़ में लग गई हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि बलरामपुर जो विधानसभा सीट है ये kathihar जिले में आती है और ये पश्चिम बंगाल से लगी हुई विधानसभा सीट है और ये एरिया बलरामपुर विधानसभा सीट का है। बलरामपुर विधानसभा सीट में अब तक कुल यहाँ पर दो बार चुनाव हुए हैं, क्योंकि ये सीट 2008 के परिसीमन में बनी थी। तो जाहिर सी बात है कि 2008 के बाद जो चुनाव हुए हैं वही चुनाव हुए, जिसमें से एक बार सीपीआई को जीत मिली है और एक बार यहाँ से निर्दलीय प्रत्याशी चुनाव जीता है। दोस्तों बता दें कि जब 2010 में चुनाव हुआ यहाँ पर, तो यहाँ से दुलाल चंद्र गोस्वामी जो कि निर्दलीय उम्मीदवार थे वो अड़तालीस हज़ार एक सौ छत्तीस वोट पाकर चुनाव जीते थे। और दूसरे नंबर पर महबूब आलम थे जो कि सीपीआई के उम्मीदवार थे, पैंतालीस हज़ार चार सौ बत्तीस वोट पाए थे। उसके बाद 2015 के चुनाव में यहाँ पर महबूब आलम जो कि कम्युनिस्ट पार्टी के उम्मीदवार यानी कि सीपीआई के उम्मीदवार थे, बासठ हज़ार पाँच सौ तेरह वोट पाके चुनाव जीते। लेकिन इस बार दूसरे नंबर पर bjp थी जो कि जिसके वरुण कुमार झा प्रत्याशी थे और ये बयालीस हज़ार चौरानवे वोट पाकर दूसरे नंबर पर थे। दोस्तों अब आपको दो तस्वीर दिखाते हैं। ये महबूब आलम की तस्वीर है जो कि 2015 में यहाँ से यानी कि बलरामपुर विधानसभा सीट से चुनाव जीते हैं और ये 2010 में यहाँ से चुनाव हारे भी थे। और ये वरुण कुमार झा की तस्वीर है जो कि bjp के उम्मीदवार थे 2015 में बलरामपुर विधानसभा सीट पर और ये 20,000 वोटों से चुनाव हार गए थे। तो दोस्तों ये था बलरामपुर विधानसभा सीट में हारने और जीतने वाले प्रत्याशी का इतिहास। लेकिन दोस्तों 2020 में जैसा कि हमने आपको बताया था कि विधानसभा के चुनाव फिर से होने वाले हैं, तो 2020 के विधानसभा चुनाव में आप किस विधायक को या यानी कि महबूब आलम को ही यहाँ से चुनाव जीतते हुए देखना चाहते हैं या वरुण कुमार झा को या कोई तीसरा चेहरा जो आपकी नज़र में हो कि ये आपके बलरामपुर विधानसभा सीट पर अच्छा काम कर सकता है उसको, तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए अगर आपकी नज़र में कोई ऐसा चेहरा है जो आपके क्षेत्र में आपके गांव में विकास कर सके। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अगर अभी तक आपने नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। शुक्रिया।